एक दर्दनाक हादसे की खबर सामने आ रही है राजस्थान के कोटा शहर से, जहां कोटा झालावाड़ पर तेज रफ्तार Truck ने शिक्षकों से भरी एक इको Van को टक्कर मार दी है। इस हादसे में Van सवार एक महिला टीचर की मौत हो गई, जबकि कई अन्य टीचर घायल हुए हैं। मृतक की पहचान ललिता छिप्पी के रूप में हुई है। बताया जा रहा है कि टक्कर इतनी जोरदार थी कि Van मौके पर ही पलट गई, जिसके बाद Van में सवार कई टीचर अंदर फंस गए। वहीं मौके से गुजर रहे लोगों ने किसी तरह से Van को सीधा किया और घायल टीचरों को नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया। फिलहाल घायलों का इलाज चल रहा है, लेकिन एक टीचर की मौत हो गई है। वहीं घटना की सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस अज्ञात Truck चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और अपनी जांच शुरू कर दी है। कनवास थाना के अंतर्गत आने वाली मोरू कला चौकी के एसआई ने बताया कि घटना दरा रेलवे ब्रिज की है। Van में सवार टीचर रामगंज मंडी के गुड़दी स्कूल में पढ़ाने जा रहे थे। फिलहाल मामले की जांच जारी है।